नमस्कार बच्चों, कैसे हो? हम chapter number six three dimension geometry कर रहे हैं। उसमें हमने लाइन का जो पार्ट था वो कंप्लीट कर लिया है। अब हम किस पे करेंगे? प्लेन के पार्ट पे काम करेंगे, ठीक है? और फिर हम प्लेन और लाइन के इकट्ठा भी काम करेंगे। तो सबसे पहले हम प्लेन की डेफिनेशन पे ही चर्चा करते हैं। क्या है डेफिनेशन प्लेन की? A plane is surface. Plane वो सरफेस है such that if any two points are taken on it, यानी कि वो सरफेस जिसके ऊपर हम कोई भी दो पॉइंट लें, द लाइन सेगमेंट ज्वाइनिंग और लाइन सेगमेंट को जोड़ दें उन दोनों पॉइंटों से, then lie completely on the surface. उस सरफेस पे क्या करेगा वो? कंप्लीटली लाई करेगा। जैसे मैंने ये क्या लिया, एक सरफेस लिया, ठीक है, कोई भी रीजन हो सकता है, उसको हम सरफेस बोल सकते हैं। और एक सरफेस हमने ये लिया, ठीक है, ये सरफेस है हमारा, दो सरफेस हैं, बाउंडेड सरफेस है या बाउंडेड रीजन है। तो यहाँ से हम कोई भी, अगर कोई भी पॉइंट ले सकते हैं, तो क्या ये संभावना है इस डायग्राम में बाहर जाने की? यानी कि बाउंड्री से बाहर अगर ऐसे लें तो तो बाहर जाएगा, लेकिन हमें पॉइंट बाहर नहीं लेना, पॉइंट लेना है इस बाउंड्री के अंदर, ठीक है। और इस बाउंड्री से क्या है वो लाइन सेगमेंट बाहर जा सकती है या नहीं जा सकती? नहीं जा सकती। तो ये तो क्या हुआ, ये सरफेस है वो क्या है, प्लेन है, ठीक है। अब बात है, देखो बाहर का पॉइंट हमें उठाना ही नहीं है, बाउंड्री जो दे रखी है हमारी, जो सरफेस जो दे रखा है उसके अंदर ही हमें काम करना है, ठीक है। अब बात आती है, ये सरफेस भी है, इस सरफेस के मैंने ये दो पॉइंट लिए और इनको मिलाया तो ये तो लाइन मिल ली है। दूसरी मैंने ये ली तो ये क्या ये प्लेन है? नहीं, अभी क्लियर नहीं हुआ है, क्योंकि मैं ये पॉइंट और ये पॉइंट ले लूं तो ये लाइन क्या हुई, सरफेस से बाहर जा रही है, या ये ये लूं तो ये भी जा रही है। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट हैं जो सरफेस से बाहर जा रहे हैं। तो ये नहीं है कि हमारे पास एक लाइन मिल गई जो सरफेस के अंदर है, है नहीं, हमें एक ऐसा लाइन सेगमेंट मिलना चाहिए जो सरफेस से बाहर जा रहा हो, ठीक है। तो ये क्या जा रहा है, तो ऐसे कैसे हैं, बहुत सारे हैं, तो ये क्या है, नॉट ए प्लेन। ये क्या रहेगा, सिर्फ सरफेस रहेगा, सरफेस या बाउंडेड रीजन, बाउंडेड रीजन, ठीक है। इसको हम बाउंडेड रीजन या सरफेस बोल सकते हैं, और ये क्या बन जाएगा, प्लेन बन जाएगा, ठीक है। यानी कि कोई भी दो पॉइंट, कोई भी दो पॉइंट उठाएँ और उनको क्या करें हम, लाइन सेगमेंट से जोड़ दें, तो वो लाइन सेगमेंट क्या होनी चाहिए, उसी के अंदर होनी चाहिए। अब हम प्लेन की अलग-अलग डेफिनेशन पे बात करते हैं। प्लेन की क्या-क्या डेफिनेशन किस तरह से हो सकती है हमारे पास इक्वेशन।
पहली general equation of the plane, plane की जनरल इक्वेशन जो हम पीछे एक्सरसाइज में हमने यहाँ ऐसे हमें इक्वेशन मिली थी और उसको हमने कार्टेशियन फॉर्म में चेंज किया था लाइन की इक्वेशन बनाने में। तो यानी कि लाइन की इक्वेशन में हमें क्या मिलते थे ज्यादातर, A X plus B Y plus D या C is equal to zero, यानी कि दो वेरिएबल होते थे। तो थ्री वेरिएबल में क्या होता है, प्लेन होता है। तो जनरल इक्वेशन क्या होती है, A X plus B Y plus C Z plus D, where A B C D are constant. और प्लेन की इक्वेशन में जो होगा ये क्या होंगे, ए बी और सी जो होंगे ये क्या होंगे, डायरेक्शन रेशो होंगे। ठीक है, रेशो होंगे किसके होंगे, प्लेन के। ये बात हमें नोट रखनी है। अगर इस टाइप से हमें स्टैंडर्ड फॉर्म या जनरल फॉर्म हमें मिलती है प्लेन की, तो ए बी सी अगर हमसे पूछे कि उसके डायरेक्शन रेशो क्या है, तो ए बी सी क्या होंगे उसके डायरेक्शन रेशो। डी को डायरेक्शन रेशो नहीं बोलेंगे हम, ए बी सी क्या है उसके डायरेक्शन रेशो, यानी कि एक्स वाई जेड के साथ जो वैल्यू है वो क्या है, डायरेक्शन रेशो। अब बात आती है दूसरी टाइप से इक्वेशन हमें कैसे मिल सकती है। कह रहा है कि क्या equation of the plane in normal form, जैसे हमारे पास वेक्टर फॉर्म होती थी, वेक्टर फॉर्म ऑफ लाइन, ठीक है, क्या होती थी, R is equal to A plus lambda O B. इसी तरह हमारे पास नॉर्मल फॉर्म भी होंगी, कार्टेशियन फॉर्म भी होंगी, अलग-अलग तरह से होंगी। तो एक इक्वेशन तो ऐसे मिल सकती है हमें A X plus B Y plus C Z plus D is equal to zero. दूसरी हमें क्या मिल सकती है नॉर्मल फॉर्म में, ये करते हैं to find the equation of the plane where P is length, P क्या होगी, लेंथ होगी, to the perpendicular from the origin. Origin से क्या होगा, परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस होगी उसको हम क्या बोलेंगे, पी बोलेंगे। Where plane N is unit vector, N जो कैप होगा वो क्या होगा, यूनिट वेक्टर होगा, normal to the plane, normal to the plane, plane के क्या होगा, नॉर्मल। यानी कि हमारे पास कोई भी एक प्लेन बना सकते हैं, जैसे हमारे पास थ्री डायमेंशन में ये लिया, ठीक है, तो एक तो एन है, एन जैसे मैंने ये पेन लिया और इस पेन को मैंने 90 डिग्री पे खड़ा कर दिया इसके, तो ये क्या है हमारे पास, एन कैप यूनिट वेक्टर, ठीक है। और एक डिस्टेंस होगी जो कहाँ से होगी, ओरिजिन से, ये रहा ओरिजिन, और इस ओरिजिन से अगर ये क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी ये डिस्टेंस, इसको भी हम परपेंडिकुलरली खड़ा करेंगे यहाँ से लाइन को, तो ये क्या होगी हमारे पास, डिस्टेंस लेंथ होगी, ठीक है। तो उसकी फॉर्म कैसे होगी, R dot R dot N cap is equal to P. अगर हमें किसी भी प्लेन की अगर इस टाइप से इक्वेशन मिलेगी तो आर तो क्या होगा हमारे पास, जर्नल वैल्यू होती है X I plus Y J plus Z K, ठीक है। और जो एन कैप होता है वो क्या होता है, यूनिट वेक्टर होता है, जो प्लेन के क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। और जो पी होती है वो क्या होती है, ओरिजिन से लेंथ होती है। जैसे यहाँ से अगर मैं इसको डायग्राम को थोड़ा सा मैच कराऊं तो ये हो गया हमारे पास और एक ये हो गया, ठीक है। ये हमारे पास एक डायग्राम बनेगा। तो ये जो लाइन है ये तो क्या हमारा पास एन कैप है, और जो ये है ये क्या हमारे पास पी है। आप सोचोगे कि ये पी के परपेंडिकुलर कैसे हैं, इसको इमेज करो कि जो ये पॉइंट है ये क्या है, हवा में है, ठीक है। इसको क्योंकि ये टू डायमेंशन पेज है तो थ्री डायमेंशन आकृति बना नहीं सकते, तो ये पॉइंट क्या है, हवा में है, और ये एक प्लेन से मान लो आप इमेज करो आपका जो फर्श है उस फर्श से हमें एक लाइन परपेंडिकुलरली क्या ली, किससे मिला दिया हमने, ऊपर एक पॉइंट लिया उससे मिला दिया परपेंडिकुलरली, और एक यूनिट वेक्टर लिया जिसको उस पॉइंट से मिला दिया, तो इस तरह से एक आकृति बनेगी आपके पास, ठीक है। इस वैल्यू को हम कार्टेशियन में चेंज कर सकते हैं, ये इसकी कार्टेशियन फॉर्म होगी, ये नॉर्मल फॉर्म है, ये कार्टेशियन है। ये इक्वेशन नॉर्मल फॉर्म को कार्टेशियन में कैसे चेंज करेगा, यहाँ आर की जगह तो क्या रख दें, X I plus Y J plus Z K, और एन की जगह क्या रख दें, एल एक्स ना sorry L I plus M J J plus N K, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा एन कैप, ठीक है। अब इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो इन दोनों की होगी तो क्या बनेगा एल एक्स, इन दोनों की करेंगे तो एम वाई, इन दोनों की करेंगे तो एन जेड, और इज इक्वल टू क्या रहेगा पी का पी। ये कार्टेशियन फॉर्म में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। ये नॉर्मल से कार्टेशियन चेंज कर सकते हैं, कार्टेशियन से नॉर्मल इक्वेशन में चेंज कर सकते हैं हम। अब बात आती है करोली बनती है, ठीक है। जो अभी हमने जो नॉर्मल फॉर्म पढ़ा था उसके अकॉर्डिंग यहाँ क्या है, if N is vector normal, ये वेक्टर नॉर्मल लिखा मिलेगा आपको, वेक्टर नॉर्मल वो था यूनिट नॉर्मल वेक्टर, ठीक है। ये वेक्टर नॉर्मल है तो वेक्टर है तो सिर्फ वेक्टर के रूप में है, और यूनिट मिलेगा तो आपको कैप मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ यही डिफरेंस है, वेक्टर नॉर्मल मिलेगा और वहाँ क्या मिलेगा, यूनिट वेक्टर परपेंडिकुलर या normal. Given the plane R dot N vector into Q, ये वैल्यू सेम नहीं है अभी, इसको ये नहीं कह सकते कि ये इक्वेशन ऑफ the plane है, नहीं, क्योंकि इसको हमें रिप्रेजेंट बनाना पड़ेगा। कैसे बनाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ क्या होना चाहिए था हमारी इक्वेशन के अकॉर्डिंग एन कैप होना चाहिए था। पी और क्यू को तो हम डिस्टेंस मान सकते हैं, लेकिन एन कैप और एन यूनिट वेक्टर में अंतर होता है, क्योंकि एन का यूनिट वेक्टर अगर निकालना पड़ेगा तो क्या होता है, एन का वेक्टर अपॉन एन वेक्टर का मैग्नीट्यूड, ये फॉर्मूला होता है हम जो पहले कर चुके हैं, या ए वेक्टर कैप समझा होगा आपको, A vector upon A vector का मैग्नीट्यूड, ये होता है यूनिट वेक्टर।
तो यहाँ इसको यूनिट वेक्टर कैसा बनाया जाए, क्योंकि इसके नीचे क्या आना चाहिए, एन वेक्टर का मैग्नीट्यूड। तो दोनों साइड से हम क्या कर दिया, एन वेक्टर के मैग्नीट्यूड से इसको डिवाइड कर दिया। तो ये अब क्या बन गया, यूनिट वेक्टर। यानी कि अगर इस फॉर्म में हमें क्वेश्चन मिलेगा तो उसको कैसे चेंज करेंगे, जो एन के साथ जो वैल्यू होगी एक्स आई या A I plus B J plus C K, A B C का स्क्वायर करके उसका रूट करेंगे, A square plus B square plus C square, और उसको डिवाइड कर देंगे दोनों साइड से, तो हमें ये क्या मिल जाएगा, एन कैप मिल जाएगा। और इधर जो बनेगा वो क्या बन जाएगा, अब डिस्टेंस बन जाएगा। उसको हम क्या रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम पी कर सकते हैं, ठीक है, where P is equal to Q upon N magnitude. अब बात आती है नेक्स्ट थर्ड टाइप से हमारे पास इक्वेशन कैसे मिल सकती है हमें, Equation Of Plane passing through the given point, ठीक है, एक पॉइंट से हमें क्या मिलेगा, एक गिवन पॉइंट, एक ही पॉइंट से हमें मिलेगा। Find of the equation of passing point of the given, यानी कि एक पॉइंट क्या होगा हमें, पासिंग पॉइंट, और एक क्या मिलेगा, परपेंडिकुलर वेक्टर, ठीक है। परपेंडिकुलर वेक्टर तो क्या होगा, एन वेक्टर ही होगा, एन यूनिट वेक्टर नहीं, परपेंडिकुलर क्या होगा, एन वेक्टर मिलेगा। और एक जो पासिंग पॉइंट होगा वो मान लिया, यानी कि पासिंग पॉइंट हमने क्या माना, आर वन माना, और जो परपेंडिकुलर है उसको हमने क्या माना, एन माना। तो हमारी इक्वेशन क्या मिलेगी, R negative R one dot product of N vector is equal to zero. ये हमें क्या करना है, लर्न रखना है इसको। इसी तरह से अगर आर की जगह X I plus Y J plus Z K, और यहाँ से क्या है, इस वैल्यू को पासिंग पॉइंट क्या हो जाएगा हमारे पास, X one I plus Y one J plus Z one K मान लें इसको, ठीक है, आर वन को, और एन को हम कुछ भी वैल्यू लें ए बी सी, यानी कि A I plus B J plus C K, तो अगर इसको सोल्व करेंगे तो हमारे पास ये फॉर्म बन जाएगी। तो ये होगी कार्टेशियन फॉर्म, ठीक है, ये इक्वेशन बन जाएगी। तो हम क्या कर सकते हैं, एक पॉइंट की अगर इस टाइप से दे रखी है तो इसकी इस तरह से कार्टेशियन फॉर्म बना सकते हैं, और इस तरह से दे रखी है तो इस तरह से हम वेक-, क्या बना सकते हैं, वेक्टर फॉर्म ना सॉरी नॉर्मल फॉर्म बना सकते हैं। तो ये जो प्लेन की जो इक्वेशन है ये हमें सबसे ज्यादा यूज करनी है, ठीक है, कार्टेशियन फॉर्म, क्योंकि एक पॉइंट देगा और डायरेक्शन रेशो वगैरह या कुछ और भी साथ में हमें हिंट देगा, तो यहाँ से हम इस पे ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन इस कार्टेशियन फॉर्म पे करेंगे। नेक्स्ट है equation of the plane passing through three point. देखो एक पॉइंट से हमने चर्चा कर ली थी, थ्री पॉइंट से टू पॉइंट हमें नहीं देगा वो, ठीक है, टू पॉइंट पे हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं बनेगा। अगर टू पॉइंट देगा तो हम इस इक्वेशन में यूज करेंगे उन टू पॉइंट को, ठीक है, और साथ में हमें और कुछ भी जरूर देगा। अगर हमारे पास थ्री पॉइंट दे दिए ना तो हमें जरूरत नहीं है किसी और चीज की Equation Of Plane बनाने के लिए।
बट हमारे पास दो पॉइंट दिए हैं तो ये जो इक्वेशन है इसमें हम यूज तो कर देंगे लेकिन हम इक्वेशन बनाने में सक्षम नहीं होंगे, तो हमें कुछ ना कुछ जरूर और मिलेगा, कोई लाइन मिलेगी जो नो परपेंडिकुलर होगी या पैरेलल होगी, कुछ इस तरह से हमें हिंट देगा, ठीक है। तो अब हम करते हैं इक्वेशन थ्री पॉइंट से। थ्री पॉइंट से करेंगे तो क्या होता है, three point passing through the point, three point तीनों क्या होंगे, पासिंग पॉइंट मिलेंगे हमें। वो क्या होगा, आर वन बोलेगा एक को, एक को are to और एक को आर थ्री, यानी कि थ्री पॉइंट हमें गिवन होंगे, हम उसको R one, R two, R three use कर सकते हैं। तो कैसे बनेगा equation, R negative R one bracket dot product R two negative R one cross product R three negative R one is equal to zero show करना है। यानी कि आर वन क्या होगा, तीनों में से सब्ट्रैक्ट होगा, किसमें से होगा, आर में से, are to में से, आर थ्री में से। इस पूरे ब्रैकेट के और इसके बीच में होगा डॉट प्रोडक्ट, और इन are to और आर थ्री में से जो आर वन सब्ट्रैक्ट होगा उनके बीच में होगा क्रॉस प्रोडक्ट, और उसको जीरो के इक्वल मान के हम क्या कर देंगे, शो कर देंगे। तो क्या बन जाएगा हमारा, इक्वेशन ऑफ the plane बन जाएगी। इसको हम क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं कार्टेशियन में, x minus x one, x two minus x one, x three minus x one. देखो एक्स में से ही एक्स वन घट रहा है, एक्स वन, एक्स में से एक्स टू में से एक्स थ्री में से एक्स वन घटेगा। ऐसे ही वाई में से वाई वन, वाई टू में से वाई वन, वाई थ्री में से वाई वन। इसी तरह से जेड वन, जेड में से जेड वन, जेड टू में से जेड वन और जेड थ्री में से जेड वन घटा के क्या कर दे, जीरो के इक्वल, तो वो कैसे रूप ले लेगा उसका कार्टेशियन फॉर्म। नेक्स्ट ये है हमारे पास फिफ्थ टाइप से हमें इक्वेशन कैसे मिल सकती है, क्या मिल सकती है हमें, क्या मिलेगा, एक्स के विद रिस्पेक्टिव बोल देगा ए, वाई के विद रिस्पेक्टिव बोल देगा बी और जेड के विद रिस्पेक्टिव बोल देगा सी पॉइंट दिए हैं, ठीक है। और कहेगा कि प्लेन की इक्वेशन बनाइए, तो हम क्या करेंगे, x by A is equal to Y by B is equal to Z by C is equal to one बना देंगे। जैसे हमारे पास क्या होता था इंटरसेप्ट फॉर्म, इसको क्या बोलते हैं इंटरसेप्ट फॉर्म, क्योंकि ये लाइन होती थी, ये पॉइंट क्या होता था ए जीरो और ये क्या होता था जीरो बी। हम प्लस वन में इसके बारे में चर्चा कर चुके हैं। तो क्या होता था x by A plus Y by B is equal to one, ये किसकी होती थी, लाइन की इक्वेशन होती थी, ठीक है। इसी तरह से प्लेन की इक्वेशन के लिए एक पॉइंट और मिल जाएगा जेड, ठीक है। यानी कि हमें x is equal to A और y is equal to B मिले तो हम क्या बना सकते हैं, एक लाइन बना सकते हैं। और वो कैसी लाइन मिलेगी, इंटरसेप्ट। और इंटरसेप्ट फॉर्म ही कैसे होती है हमारे पास प्लेन में भी। तो ये थ्री डायमेंशन में होगा, ये क्या है ए डिस्टेंस है, ये बी डिस्टेंस है, ये सी डिस्टेंस है। तो इसको अगर देखें तो ये सॉलिड बनेगा, तो ये क्या बनेगा, एक थ्री डायमेंशन का एक शेप लेगा और ये क्या बन जाएगा हमारे पास, प्लेन बन जाएगा, ठीक है। तो अब हम चर्चा करते हैं नेक्स्ट एक्सरसाइज 6.1 पे। 6.1 में क्या कहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट का फर्स्ट पार्ट क्या कर रहा है, find the Cartesian equation. Cartesian equation में इसको चेंज करना है of the plane whose vector equation is this. तो हमें पता है सिर्फ क्या चेंज करना है, कार्टेशियन के लिए हमें इसमें आर की वैल्यू और रख के डॉट प्रोडक्ट कर देना है, तो क्या बन जाएगा कार्टेशियन। तो आर की वैल्यू क्या होती है, standard form X I plus Y J plus Z K, ठीक है। इसको किसके साथ, इसके साथ ही डॉट प्रोडक्ट रखेंगे, two I plus three J negative K is equal to one, ठीक है। ये हमारा क्या है, एन कैप है, और ये आर रहा, और ये क्या है, पी है। तो ये हमारे पास फॉर्म होती थी R dot N cap is equal to P, इस फॉर्म में दे रखा है। अब हम इसको कार्टेशियन फॉर्म में चेंज कर रहे हैं, तो एक्स का इसके साथ करेंगे तो टू एक्स, इसका वाई के साथ करेंगे तो थ्री वाई, क्योंकि इसका इसके साथ करेंगे तो जीरो, इसका के के साथ करेंगे तो जीरो, जेड का जेड के, के क्या के के साथ करेंगे तो क्या आएगा नेगेटिव जेड और इज इक्वल टू वन। ये क्या बन गई हमारे पास कार्टेशियन इक्वेशन, ठीक है, Cartesian equation of a plane. ये नॉर्मल फॉर्म में गिवन थी और इसको हमने क्या कर दिया, कार्टेशियन फॉर्म में चेंज कर दिया। अब बात आती है नेक्स्ट सेकंड पार्ट है इसी का, क्या कह रहा है, find the vector equation of the plane whose Cartesian equation. Vector equation यानी कि जो नॉर्मल इक्वेशन थी हमारी उसको ही क्या बोलते हैं, वेक्टर इक्वेशन बोलते हैं। तो अब इसको वेक्टर इक्वेशन में चेंज करना है। हमें पता है यहाँ एक्स और किसका, आर की और एन कैप की वैल्यू प्रोडक्ट है। तो एक्स को अलग करें तो एक्स के साथ क्या है, एक्स के साथ वन है तो वन आई, वाई के साथ क्या है टू, तो नेगेटिव टू जे, और जेड के साथ क्या है प्लस थ्री के। ये जो वैल्यू है हमारी ये क्या है, एन कैप है, ठीक है। और जो एक्स वाई जेड है वो किसकी है, आर की है, तो X I plus Y J plus Z K, ये हमारी किसकी है, आर की। तो वापिस हमें नॉर्मल फॉर्म में इसको चेंज करना है या वेक्टर फॉर्म में चेंज करना है, तो किस फॉर्म में, इस फॉर्म में लेके आना है। और ये क्या हो जाएगा हमारे पास वन, क्या हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, क्या बनेगा, आर डॉट ऑफ कितना मिलेगा, वन को हम यूज करें या ना करें, I minus two J plus three K, ठीक है। और इसको इधर लेके जाएँगे तो नेगेटिव वन ऐसे बना सकते हैं। अगर आप सोचोगे कि ये नेगेटिव वन है तो इसकी डिस्टेंस करेंगे तो मॉडुलस यूज करना पड़ेगा, ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड करते हैं हम। क्या दिया है क्वेश्चन नंबर सेकंड में, क्या कर रहा है, फाइंड द वेक्टर इक्वेशन। क्या निकालना है, वेक्टर इक्वेशन, यानी कि कौन सी फॉर्म निकालनी है आपको, R dot N cap is equal to P वाली, of the plane in which at distance from four unit, जिसकी डिस्टेंस कितनी दे रखी है, four unit from the origin, यानी कि ये क्या दे रखी है, पी की value, P is equal to कितना दिया है, four, where the normal vector is this, और एन क्या दिया है हमारे पास, एन कैप, एन कैप क्या दिया, नॉर्मल वेक्टर बोला है, तो नॉर्मल वेक्टर कितना दिया है, two I negative three J plus six K, ये वैल्यू क्या दी हमें, एन दी है।
सॉरी, इसको क्या बोला है, नॉर्मल बोला है, इसको यूनिट वेक्टर नहीं बोला गया। तो ये क्या दे रखा है, एन वेक्टर दे रखा है। तो हमें क्या करना है यहाँ पे, पहले तो एन यूनिट वेक्टर निकालना है। तो यूनिट वेक्टर निकालेंगे तो एन कैप तो एज it is और इसका डिटर्मिनेंट यानी कि एन वेक्टर अपॉन एन का मैग्नीट्यूड ये फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो इसका मैग्नीट्यूड करेंगे तो दो का स्क्वायर कितना होगा, चार, तीन का नेगेटिव का नाइन और सिक्स का थर्टी सिक्स का रूट। तो एन मैग्नीट्यूड कितना आया हमारे पास, ये कितना बन गया फोर्टी नाइन, यानी कि N magnitude, sorry N cap कितना आ जाए, एन मैग्नीट्यूड कितना आ जाएगा सेवन। तो अब हमारे पास क्या बनेगा, X, X, sorry R into N is equal to Q दे रखा था। तो अब हमें क्या करना है, एन से इसको दोनों साइड से डिवाइड कर देना है, ठीक है। दोनों साइड से हमने क्या कर दिया, इसको डिवाइड कर दिया। तो ये क्या मिलेगा हमारे पास, एन कैप कितना हो जाएगा हमारे पास, यहां से मिलेगा हमारे पास एन वेक्टर तो ये था two I negative three J plus six K, और कंप्लीट के नीचे इनके क्या हो जाएगा, अलग अलग के नीचे सेवन कर सकते हैं। और क्यू पी कैसे मिलेगा, पी क्यू की वैल्यू कितनी है हमारे पास, क्यू दिया है हमें फोर, ठीक है। फोर के नीचे कितना हो जाएगा हमारे पास, यानी कि पी की वैल्यू कितनी दी है, फोर दी है। तो हम अब नॉर्मल फॉर्म बनाते हैं, नॉर्मल फॉर्म, तो हमें क्या मिलेगा, R into N cap is equal to P, ठीक है। तो हमारे पास ये क्या बन गया हमारे पास, आर कितना है, आर को आर रखेंगे, एन कैप कितना बन जाएगा अब हमारे पास, two I upon seven negative three J upon seven plus six K upon seven is equal to four. ये हमारी क्या है, वेक्टर इक्वेशन या नॉर्मल फॉर्म, ठीक है। अगर हम इसको आगे एक्सटेंड करना चाहें तो सेवन को उधर ले, लेकर जा सकते हैं और क्या कर सकते हैं, R into two I negative J three J plus six K is equal to twenty eight, ठीक है। ये आंसर भी हमारा क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का, ये भी सही है और ये भी सही है। तो ये हमने यहाँ तक क्वेश्चन नंबर सेकंड तक काम किया। इनकी डेफिनेशन को अच्छे से समझना, अगर डेफिनेशन में कोई डाउट है, क्वेश्चन में कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।